नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेकनिकल इगल तो कैसे हैं आप सौगत करता हूँ आज एक नए वीडियो के साथ आज बात करेंगे रेड्मी के थाइटी अल्टरा के बारे में जिया दोस्तों फोन बहुत बढ़िया है और र 11 ऑफ अगस्त को आज की दिन ही रेड्मी 30, K30 अल्टरा लिरिष किया गया है कमपनी ने इसमें बहुत ही बढ़िया बढ़िया फीचर्स कमपनी ने दिये है इसका जो कैमरा है इसमें आपको रेर साइट चार कैमरे देखने को मिलेंगे जो की बहुत बढ़िया कैमरे देख डिस्प्ले की डिस्प्ले बहुत बढ़िया है दोस्तों इस पर आपको 6.67 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा जो कि High Resolution Full HD डिस्प्ले होगा इसके साथ ही कैमरे की बात करेंगे इस पर आपको 20 MP का Front Camera देखने को मिलेगा इसके बाद आपको पीछे साइड चार कैमरे देखने को मिलेगे जी हाँ दोस्तों 4 Camera Setup के साथ ये Phone आएगा और बहुत बढ़िया इसकी Looking आ रही है 4 Camera Setup के साथ इस पर आपको 64 MP का Primary Camera देखने को मिलेगा जो की बहुत बढ़िया Camera है और इसकी Picture Quality भी बहुत बढ़िया है इसके बाद आपको इस पर एक 13 MP का और एक 5 MP का और एक 2 MP का Depth Camera देखने को मिलेगा जो की बहुत बढ़िया resolution और बहुत बढ़िया Picture Quality के साथ आपको देखने को मिलेगा दोस्तों इस पर जो प्रोसेसर यूज किया गया है वह MediaTek Dimensity 1000 प्लस प्रोसेसर यूज किया गया है जो की बहुत बढ़िया है गेमिंग के नज़िये से इस पर आप Fast Gaming बहुत अच्छे से बहुत असानी से कर पाएंगे तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी Internal Storage और इसकी RAM की तो RAM की बात करें तो इस पर आपको 6 GB की RAM मिलेगी जो की 128 GB भी Internal Storage के साथ आईगी इस पर आपको कौन से और वेरिंट्स देखने को मिलेंगी इसकी अभी पुक्ता जानकारी नहीं मिली है लेकिन RAM बहुत बढ़िया है और जो भी इसका Internal Storage है वो भी बहुत अच्छा दिया गया है दोस्तों अगर बात करें इसकी बैटरी कपैसिटी की तो बैटरी आपको 4500 mAh की बैटरी की देखने को मिलेगी और बात करें इसकी Android Operating System की तो latest Android Operating System Android 10 पर ये फोन चलेगा जो की बहुत बढ़िया Operating System है और बहुत ही स्मूज वर्किंग करता है और Connectivity के सारे साधन इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे Proximity Sensor है, Accelerometer है और भी बहुत से Sensor इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे और इस पर सबसे मेंचीज इन Screen Fingerprint Display भी देखने को मिलेगा जो की बहुत बढ़िया Features है दोस्तों Fast Charging की बात करें तो इस पर आपको Type-C Supportive Charger मिलेगा जो की Fast Charging के लिए बहुत बढ़िया Option है इस पर आप बहुत जल्दी ही अपनी बैटरी को चार्ज कर पाएंगे और भी बहुत से Sensor इसमें आपको देखने को मिलेंगे और भी बहुत से नए नए Features इसमें एड किये गए है Dual Nano Sim के साथ Dual 4G Phone सपोर्ट करेगा और बहुत बढ़िया Phone होने वाला है तो चलिए दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करकर जरूर बताएं अगर चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दवाएं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ अगली नए जानकारी के साथ अभी के लिए धन्यवाद अगले नए वीडियो में मिलते हैं